नमस्कार दोस्तों, मैं एडवोकेट सुनील दीक्षित आप सभी का अपने YouTube channel Dixit legal aid में स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में मैं आपको कोर्ट सम्मन, court notice और warrant के बारे में जानकारी देने जा रहा हूं कि क्या होता है और इनमें क्या अंतर होता है। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं, जब भी कोई कोर्ट से उनके पास नोटिस या summon आता है तो काफ़ी घबरा जाते हैं कि भाई ये क्या आ गया हमारे खिलाफ, इसे हमें लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। तो उम्मीद करता हूं कि आज की इस वीडियो में मैं जो जानकारी दूंगा उसके बाद जो भी आपके मन में भ्रांति है कि हमें क्या करना चाहिए वो सब क्लियर हो जाएगा। जब भी कोई मामला कोर्ट के समक्ष लाया जाता है, या वो सिविल मामला हो या वो क्रिमिनल मामला हो, क्रिमिनल मामला जैसे मान लीजिए किसी के अगेंस्ट में कोई एफआईआर दर्ज कर करा दी गई है, तो एफआईआर जब भी दर्ज कराई जाती है उसके बाद उस एफआईआर में एक विवेचक अपॉइंट होता है जिसका काम होता है उस मामले की विवेचना करना। विवेचना करने के बाद जब वो उस केस में चार्जशीट सबमिट कर देते हैं तो इसकी जानकारी तो उसे संबंधित जो पक्षकार होते हैं उनको नहीं होता है। जैसे कि जो संबंधित पक्षकार अगर देखा जाए तो उसमें एक्यूज हो गए जो, या उसमें जो शिकायतकर्ता हो गए या विटनेस हो गए, इनको तो कोर्ट के प्रोसीडिंग के बारे में या कोर्ट की डेट के बारे में जानकारी नहीं होता है। तो सबसे पहले क्या होती है, कोर्ट के में अगर चार्जशीट सबमिट की गई है तो चार्जशीट के केस में सबसे पहले जो summon जो है वो एक्यूज को जारी किया जाता है, जिससे जानकारी हो जाए एक्यूज को कि कोर्ट जो उनका मामला है वो कोर्ट में आ गया है। और कोर्ट में आने के बाद अब कोर्ट की प्रोसीडिंग उनको आगे आगे करने के लिए कोर्ट में आना पड़ेगा। तो उस summon में उसकी डेट होती है। कुछ कोर्टें summon के रूप में भेजती हैं, कुछ कोर्टें नोटिस के रूप में भेजती हैं। तो इसको आइडेंटिफाई कैसे करेंगे? जब भी summon और नोटिस आती है तो नोटिस के केस में तो सिर्फ केस डिटेल होती है, बाकी नोटिस होता है और नोटिस में बताया गया होता है कि आपको किस डेट को और कितने बजे कोर्ट में पहुंचना है। तो जब आप कोर्ट में चले जाते हैं तो कोर्ट में जाने के बाद आपको जो भी आगे की प्रोसीडिंग है, जैसे चार्जशीट की कॉपी सप्लाई हो जाती है और चार्जशीट की सप्लाई कॉपी सप्लाई होने के बाद आप अपनी जो आगे की प्रोसीडिंग है उसको फॉलो करके, जैसे कि कोर्ट बेल करा के, अगर पुलिस बेल पे है तो कोर्ट बेल करा के आगे की प्रोसीडिंग कंटिन्यू कर सकते हैं। दूसरे केस में अगर summon के फॉर्म में अगर आप आपके पास अगर आया हुआ है तो summon के केस में क्या होता है कि जो उसमें जो सेक्शन जो summon के बारे में बताया गया सीआरपीसी का सेक्शन 61 से लेकर 69 तक जो summon के बारे में बताया गया है, तो summon पे इस सेक्शन के बारे में मेंशन किया रहता है कि summon के जस्ट नीचे ही इस सेक्शन 61 टू 69 के बारे में लिखा जा सकता है, या तो 61 होगा या 62 होगा। इस इन बिटवीन अगर लिखा हुआ है 61 से 69 तो आप आप इसको जानिए कि ये summon का फॉर्म है जिसमें आपको सूचना होती है कि किस डेट में आपको अपीयर होना है और कितने बजे अपीयर होना है।
ये summon का फॉर्म होता है। तो summon या नोटिस के बारे में सिर्फ ये जानिए कि ये आपको कोर्ट की तरफ से एक तरह से जानकारी दी जा रही है कि आप, आपके खिलाफ जो मामला है या आपका जो मामला है वो कोर्ट में आ गया है और उस कोर्ट की प्रोसीडिंग को करने के लिए आपको कोर्ट में बुलाया जा रहा है। तो हमें इसको रिसीव करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? हमको इसको देखिए, मेरा जवाब यही है कि जब भी कोई कोर्ट से नोटिस आता है तो हमें इसको ज़रूर रिसीव करना चाहिए, क्योंकि अगर हम इसे रिसीव नहीं करते हैं तो देखिए क्रिमिनल प्रोसीडिंग में अगर हमने रिसीव नहीं किया तो जो भी प्रोसेस सर्वर जो summon लेके जा रहा है बंदा, वो उस पर एक रिपोर्ट लगाएगा। रिपोर्ट लगाने में जैसे उसने रिपोर्ट लगाया कि ऐसा है कि इन्होंने summon लेने से मना कर दिया, उस केस में कोर्ट उस रिपोर्ट के आधार पे warrant जारी कर देती है, warrant जारी कर देती है। सिविल मुकदमे में जैसे कि अगर आपने नोटिस लेने से मना कर दिया तो नोटिस में क्या होता है, सूचना दिया जाता है कि आपके अगेंस्ट एक सिविल मामला बनाया गया है, जिसकी जानकारी के लिए कि हम भाई हमने आपको एक summon भेजा है, जिससे कि आप इसमें आके अपने जो जवाब को या कोर्ट की प्रोसीडिंग को दाखिल करिए। अगर आप उस summon को या नोटिस को रिसीव नहीं करते हैं तो उस पर भी एक रिपोर्ट जाती है। रिपोर्ट जाने के बाद उसके कोर्ट आपको अगेन दोबारा भी सिविल मामलों में summon कर दे, उसके बाद भी आप नहीं जाते हैं तो दूसरी पार्टी को वाकओवर मिल जाता है। वन साइडर वो, वो अपनी आर्गूमेंट को लेकर जाती है और एक्स पार्टी आर्डर उसे काफ़ी आसानी से जो जिस भी प्रेयर को लेकर जिस रेमडी को पाना चाहता है उसमें काफ़ी आसानी से उसको एक्स पार्टी आर्डर मिल जाता है। तो जब भी कोई कोर्ट का आर्डर अगर आता है summon के रूप में या नोटिस के रूप में तो आपको उसे ज़रूर रिसीव करना चाहिए। अब एक कन्फ्यूजन है कि अगर मान लीजिए बहुत सारे लोगों का एक आना है कि अगर हम उसे रिसीव करें उस summon को, तो अगर वो warrant हो तो मुझे मुझे तुरंत पुलिस अरेस्ट कर लेगी। अगर आपके मन में शंका है तो अगर summon आए तो जिसके नाम summon आ रहा है उसके घर के लोग जो हैं उसको रिसीव कर सकते हैं, उसके घर के लोग उसे रिसीव कर लें। अब पहचान के लिए कि summon है या warrant है तो सबसे पहले ध्यान दीजिए कि warrant कभी भी सीधे घर पे सीधे warrant नहीं आता। warrant आएगा तो सब सबसे पहले अगर आएगा तो summon आएगा। और warrant और summon में अंतर यह है कि warrant जब आएगा तो उसमें warrant के साथ साथ जो सेक्शन 70 और सेक्शन 71 के बारे में लिखा रहता है। warrant जो होता है दो तरीके का होता है, एक warrant जो होता है वो बेलेबल warrant होता है और दूसरा जो warrant होता है वो non bailable warrant होता है।
summon के बाद जो अगली प्रोसीजर होती है वो बेलेबल warrant की होती है। कोर्ट जब भी निकालेगी तो पहले बेलेबल warrant निकालेगी और बेलेबल warrant का मतलब ये होता है कि जब भी घर पे कोई जाए warrant लेके तो उस पर एक अमाउंट दिया रहता है कि पाँच हज़ार रुपये, दो हज़ार रुपये या एक दस हज़ार रुपये कि अगर जिसके ऊपर ये warrant तामील होना है वो अपनी जमानत देने के लिए किसी व्यक्ति को बुला लेता है और कोई व्यक्ति इनकी जमानत देता है कि ये कोर्ट में जाएंगे, उस जो दिया गया तारीख है उस तारीख में जाके हाजिर हो जाएंगे, उसकी मैं जमानत लेता हूँ। अगर ये हाजिर नहीं होते हैं तो इतनी अमाउंट मैं कोर्ट में जमा करूँगा। मैं उस कंडीशन में सिर्फ तामील कराया जाता है कि हाँ आपको इस कोर्ट में हाजिर हो जाना है, और जो ही वो वक्त वो व्यक्ति कोर्ट में हाजिर होता है उसका जो बेलेबल warrant कैंसिल हो जाता है। अगर ये मान के चलिए बेलेबल warrant पे भी वो व्यक्ति कोर्ट में हाजिर नहीं होता है, उस कंडीशन में ही कोर्ट non bailable warrant जारी करती है और उसके लिए जो सक्षम अधिकारी हैं उसको डायरेक्शन पास करती है कि इनको अरेस्ट करके हमारे सामने प्रोड्यूस किया जाए। नॉन बेलेबल के केस में कोई अमाउंट नहीं लिखी जाएगी। जब या warrant पर, अगर warrant पे अगर अमाउंट लिखी गई है इसका मतलब है कि बेलेबल warrant है। non bailable warrant पर अमाउंट नहीं लिखी जाती है। और non bailable warrant जब जानकारी आपको हो जाए कि हमारे नॉन बेलेबल warrant हो गए तो उससे बचने के लिए आपको कोर्ट में सरेंडर करना होगा और सरेंडर करके अपने नॉन बेलेबल warrant को कैंसिल करवाना होगा। और कैंसिल कराने के बाद उसकी आर्डर की कॉपी आपको जो सक्षम अधिकारी है जिसको नॉन बेलेबल warrant जारी किया गया है ता, तामील करवाने के लिए, उस अधिकारी को देना होगा। उस अधिकारी को देने के बाद आपका जो नॉन बेलेबल warrant जो है वो कैंसिल माना जाता है। तो उम्मीद करता हूं कि जो जानकारी मैंने summon, नोटिस और warrant के बारे में मैंने दिया है वो आपको समझ में आया होगा। अगर फिर भी कुछ क्वेरी आपकी बचती है इसके रिगार्डिंग तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, मैं उसका रिप्लाई करूंगा। और लगता है कि कुछ और भी एडिशनल चीज़ें आती हैं इसके संबंध में तो भी बताइए, उसके संबंध में अगर आवश्यकता होगी तो आगे भी कोई नई वीडियो बना के मैं उसको क्लेरिफाई करने का प्रयास करता हूँ, प्रयास करूँगा। तो उम्मीद करता हूँ कि जो भी जानकारी मैंने इस वीडियो में दी है वो आपको पसंद आई होगी। अगर ये जानकारी आपको पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, क्योंकि इस चैनल पे कोई ना कोई ऐसा कंटेंट आपको जरूर मिलेगा जो आपके काम का होगा। Thank you for watching.